नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको पब्लिक प्रोविडेंट फंड यानी PPF खाता क्या है, इसको कौन खोल सकता है, इसमें जमा के क्या नियम हैं, PPF खाता बंद करने के क्या नियम हैं, इसमें न्यूनतम और अधिकतम कितनी राशि जमा की जा सकती है, जमा की गई राशि पर आयकर में छूट है अथवा नहीं, जमा राशि पर ब्याज कितना मिलता है, इसकी परिपक्वता अवधि क्या है, इससे निकासी के क्या नियम हैं, इससे लोन के क्या नियम हैं आदि के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि इसका खाता कौन खोल सकता है। इसका खाता सिंगल एडल्ट इंडियन सिटीजन खोल सकता है। नाबालिग या अयोग्य मन के व्यक्ति की ओर से खाता अभिभावक खोल सकता है। इसका एक से अधिक खाता नहीं खोला जा सकता है। इसका खाता बैंक या post office में खोला जा सकता है। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि PPF खाते में जमा के क्या नियम हैं। PPF खाते को न्यूनतम रुपये 500 जमा कर खोला जा सकता है। एक वित्तीय वर्ष में इस खाते में न्यूनतम रुपये 500 एवं अधिकतम रुपये एक लाख पचास हज़ार जमा किए जा सकते हैं। यदि अभिभावक द्वारा एक खाता स्वयं के नाम से एवं एक खाता नाबालिग के नाम से खोला गया है तो इन दोनों खातों में एक वित्तीय वर्ष में अधिकतम रुपये एक लाख पचास हज़ार ही जमा किए जा सकते हैं। यानी यदि एक वित्तीय वर्ष में स्वयं के खाते में एक लाख बीस हज़ार जमा कर दिए गए हैं तो नाबालिग के खाते में उस वित्तीय वर्ष में रुपये तीस हज़ार ही जमा किए जा सकते हैं। इस खाते में एक वित्तीय वर्ष में कितनी भी बार रुपये पचास के मल्टीपल में राशि जमा की जा सकती है, लेकिन इसकी अधिकतम सीमा एक लाख पचास हज़ार रुपये ही होगी। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि PPF खाता बंद करने के क्या नियम हैं। दोस्तों, यदि किसी वित्तीय वर्ष में PPF खाते में रुपये पाँच सौ की न्यूनतम राशि को जमा नहीं किया जाता है तो PPF खाता बंद हो जाएगा। बंद खाते पर न तो विड्रॉल और न ही लोन की फैसिलिटी अवेलेबल है। खाते की परिपक्वता से पहले जमाकर्ता द्वारा न्यूनतम जमा राशि रुपये पाँच सौ प्लस फाइव रुपीज़ फिफ्टी यानी रुपीज़ फाइव हंड्रेड फिफ्टी प्रत्येक चूक वर्ष के लिए जमा कर खाते को चालू किया जा सकता है।
दोस्तों, अब हम जानते हैं कि PPF अकाउंट में जमा राशि पर ब्याज के क्या नियम हैं। PPF खाते पर ब्याज वित्त मंत्रालय द्वारा त्रैमासिक आधार पर नोटिफाइड किया जाता है। PPF खाते पर दिनांक एक सात दो हज़ार तेईस से सेवन पॉइंट वन प्रतिशत ब्याज देय किया जा रहा है। ब्याज इसमें compounded interest होता है। ब्याज प्रत्येक वित्तीय वर्ष के अंत में खाते में जमा किया जाता है। ब्याज की गणना कैलेंडर माह के लिए पाँच तारीख और महीने के अंत के बीच जो भी इसमें सबसे कम राशि होगी उस पर की जाएगी। यानी यदि किसी वर्ष में माह अप्रैल की सात तारीख को इस खाते में दो लाख पैंतालीस हज़ार रुपये हैं एवं इसी माह की बाईस तारीख को इस खाते में रुपये पाँच हज़ार जमा करवा दिए जाते हैं एवं रुपये पाँच हज़ार जमा करवाने पर राशि बढ़कर दो लाख पचास हज़ार हो जाती है तो माह अप्रैल में मिलने वाले ब्याज की गणना दिनांक छः व तीस अप्रैल के मध्य सबसे कम राशि रुपये दो लाख पैंतालीस हज़ार पर ही की जाएगी, न कि रुपये दो लाख पचास हज़ार पर। इसलिए इस खाते में प्रत्येक माह की पाँच तारीख तक अंशदान जमा कर देना चाहिए ताकि माह के दौरान जमा किए जाने वाले अंशदान पर भी ब्याज मिल सके। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि PPF खाते में जमा राशि पर टैक्स के क्या नियम हैं। दोस्तों, PPF खाते में जमा राशि आयकर की धारा 80 सी के तहत मिलने वाली आयकर में छूट के लिए एलिजिबल है। इस खाते पर मिलने वाले ब्याज पर भी इनकम टैक्स में छूट है एवं मैच्योरिटी पर जो अमाउंट आपको मिलेगा उस पर भी इनकम टैक्स में रिबेट है, छूट है। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड खाते में जमा पर लोन के क्या नियम हैं। PPF खाता खोलने के वित्तीय वर्ष के अंत में एक वर्ष की समाप्ति के बाद लोन लिया जा सकता है। इसे उदाहरण से इस प्रकार समझते हैं। यदि खाता वित्तीय वर्ष 2020-21 में खोला गया है तो वित्तीय वर्ष 22-23 में लोन लिया जा सकता है एवं खाता खोलने के वित्तीय वर्ष के अंत से एक वर्ष की समाप्ति के बाद पाँच वर्ष पूर्ण होने पर भी लोन दिया जा सकता है। लोन की राशि पूर्व वर्ष की शेष राशि की 25 प्रतिशत तक होगी। इसे उदाहरण से समझते हैं। यदि वित्तीय वर्ष 2023-24 के दौरान लोन लिया जाना है तो दिनांक इकतीस तीन बाईस को PPF खाते में शेष राशि की 25 प्रतिशत तक राशि का लोन दिया जा सकता है। लोन वित्तीय वर्ष में केवल एक बार ही लिया जा सकता है। दूसरा लोन तब तक स्वीकृत नहीं किया जाएगा जब तक कि पहले लोन को पूर्ण रूप से पेड न कर दिया गया हो। यदि लिया गया लोन 36 माह के भीतर पेड कर दिया जाता है तो लोन की राशि पर केवल एक परसेंट ब्याज देना होता है एवं यदि लोन 36 माह के बाद चुकाया जाता है तो लोन की राशि पर 6 परसेंट की दर से ब्याज दिया जा लगता है। इसलिए इस खाते से लिए गए लोन को जहाँ तक संभव हो 36 माह के भीतर ही चुकता कर दें। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड खाते से निकासी के क्या नियम हैं। PPF खाते से खाता खोलने के वर्ष को छोड़कर पाँच वर्ष पूर्ण होने पर खाता धारक एक वित्तीय वर्ष के दौरान एक निकासी कर सकता है। इसे उदाहरण से समझते हैं। यदि खाता वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस में खुला है तो इस खाते से निकासी वित्तीय वर्ष छब्बीस सत्ताईस के दौरान या इसके बाद की जा सकती है। निकासी की राशि पूर्ववर्ती वर्ष के अंत में जमा शेष राशि की 50 प्रतिशत तक हो सकती है। यानी यदि निकासी 2023-24 में की जानी है तो निकासी की राशि दिनांक इकतीस तीन तेईस को PPF खाते में शेष राशि के 50 प्रतिशत तक होगी। मैच्योरिटी। PPF खाता 15 वित्तीय वर्ष के बाद परिपक्व होता है। 15 वर्ष की गणना खाता खोलने के वित्तीय वर्ष को छोड़कर की जाती है। खाता मैच्योर होने पर खाता धारक खाता बंद कर सकता है या खाते को पाँच वर्ष तक बढ़ा सकता है। खाते को समय से पहले बंद करना। खाता धारक को खाता खोलने के पाँच वर्ष बाद खाता बंद करने की अनुमति शर्तों के अधीन होती है। जैसे यदि खाता धारक पति या पत्नी या आश्रित बच्चे को जान के खतरे की बीमारी हो जाए या खाता धारक व आश्रित बच्चों की उच्च शिक्षा के लिए आवश्यकता हो या खाता धारक एनआरआई हो जाए तो खाता बंद किया जा सकता है। खाता धारक की मृत्यु पर खाता कैसे बंद होता है? खाता धारक की मृत्यु के मामले में खाता बंद कर दिया जाता है और नामांकित या कानूनी उत्तराधिकारी को खाते में जमा को खाते को जारी रखने की अनुमति नहीं होती है और जो खाते में शेष राशि होती है उसका भुगतान कर दिया जाता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि इस खाते में जमा होने वाली विभिन्न मासिक जमा पर आपको वर्तमान में मिल रहे 7.1 प्रतिशत ब्याज के हिसाब से 20 वर्ष में मैच्योरिटी होने पर कितनी राशि मिल सकती है। यदि आप इसमें मंथली कंट्रीब्यूशन एक हज़ार रुपये जमा करते हैं तो आपका 20 वर्ष में टोटल Investment दो लाख चालीस हज़ार रुपये होगा और इस पर इंटरेस्ट दो लाख बयानवे हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये मिलेगा। इस प्रकार मैच्योरिटी पर आपको पाँच लाख बत्तीस हज़ार छः सौ तिरसठ रुपये मिलेंगे। इसी प्रकार यदि आप प्रत्येक माह आठ हज़ार रुपये जमा करते हैं तो आपका Investment उन्नीस लाख बीस हज़ार होगा और इस पर इंटरेस्ट आपको तेईस लाख इकतालीस हज़ार तीन सौ चार रुपये मिलेगा और मैच्योरिटी पर आपको बयालीस लाख इकसठ हज़ार तीन सौ चार रुपये मिलेंगे। एवं इसी प्रकार यदि आप साढ़े बारह हज़ार रुपये जो इसकी मैक्सिमम लिमिट है वह जमा करते हैं प्रत्येक माह तो आपका टोटल Investment तीस लाख होगा और इंटरेस्ट इस पर आपको छत्तीस लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये मिलेगा और मैच्योरिटी पे जो टोटल अमाउंट होगा वो वह छियासठ हज़ार छियासठ लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये होगा। दोस्तों, इस प्रकार आप PPF खाते में प्रत्येक माह छोटी छोटी बचत कर एक बड़ी राशि जमा कर सकते हो तथा आयकर में मिलने वाली छूट का लाभ भी ले सकते हो। दोस्तों, मैं आपको ऐसी रिस्क फ्री गवर्नमेंट स्कीम के बारे में बताऊंगा जहां आप अपनी पूंजी को निवेश कर अपनी पूंजी को बढ़ा सकते हैं एवं टैक्स में छूट भी पा सकते हैं। दोस्तों, आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें एवं अपने दोस्तों को भी शेयर कर उन्हें भी सब्सक्राइब करने के लिए कहें ताकि वह भी नई नई जानकारी हासिल कर सकें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।